इस वीडियो के अंदर गाइस हम लोग बात करने वाले हैं LIC के हेल्थ इंश्योरेंस प्लान्स के बारे में। जी हाँ, तो LIC क्या health insurance provide करती है, अगर करती है तो उनके कौन से पॉपुलर प्लान्स है, प्लस उसको हम लोग कंपेयर करेंगे प्राइवेट कंपनियों के प्लान्स के साथ में और जानेंगे कि कौन यहाँ पे बेटर है, क्या LIC बेटर है या फिर प्राइवेट कंपनियों के हेल्थ इंश्योरेंस प्लान्स। तो गाइस ये सारी गाइस जानकारी आपको एक ही वीडियो के अंदर मिलने वाली है, तो पूरा वीडियो यहाँ पे जरूर देखिएगा। तो देखिए गाइस, आप LIC health insurance के लिए अगर आप इनकी वेबसाइट के ऊपर जाएंगे तो यहाँ पे आपको नॉर्मली दो प्लान्स दिखने वाले हैं, LIC का कैंसर कवर और LIC आरोग्य रक्षक। तो देखिए इसके अंदर जो प्योरली health insurance जो प्लान है वो 906 प्लान है, जो कि LIC का जीवन आरोग्य रक्षक के नाम से जाना जाता है। अब देखिए गाइस, इस प्लान की अगर मैं बात करूं तो कॉमनली पहले बात कर लेते हैं कि health insurance आखिर किस तरह से काम करता है। तो देखिए जो ट्रेडिशनल हमारे health insurance होते हैं जो प्राइवेट कंपनीज यहाँ पे आपको प्रोवाइड करती है या जो गवर्नमेंट कंपनीज भी यहाँ पे आपको प्रोवाइड करती है, तो उसके अंदर गाइस दो तरीके होते हैं बेसिकली पैसे को लेने के। एक होता है सिंपली कैशलेस फैसिलिटी, यानी उसके अंदर एक नेटवर्क हॉस्पिटल होता है, आपको एक लिस्ट दी जाती है कि आपके नियर बाय इन नेटवर्क हॉस्पिटल के साथ में health insurance कंपनी का यहाँ पे टाई अप टाई अप किया हुआ है। तो गाइस जैसे आप उस हॉस्पिटल के अंदर एडमिट होते हैं तो उस हॉस्पिटल के अंदर कोई भी खर्चा होता है, जैसे कि रूम रेंट का होता है, आईसीयू के चार्जेस हो गए, डॉक्टर की फीस वगैरह हो गई, कोई सर्जरी होनी है, तो गाइस ये सारे खर्चे जो इंश्योरेंस कंपनी होती है वो डायरेक्टली हॉस्पिटल को प्रोवाइड कर देती है, यानी कि आपको अपनी जेब से एक पैसा खर्च नहीं करना पड़ता है। ये चीज़ें यहाँ पे कैशलेस फैसिलिटी के अंदर काम करती है। दूसरा गाइस होता है रिम्बर्समेंट। इसके अंदर सबसे पहले आपको अपनी जेब से यहाँ पे खर्चा करना पड़ता है, फिर वो सारे बिल इकट्ठे करके आपको इंश्योरेंस कंपनी को जमा कराने पड़ते हैं, उसके बाद में इंश्योरेंस कंपनी वो पैसा आपके अकाउंट के अंदर डालती है। अब गाइस यहाँ पे जो LIC के प्लान है ना वो कंप्लीटली डिफरेंटली तरीके से यहाँ पे काम करते हैं। अब देखिए गाइस यहाँ पे इनका रिम्बर्समेंट से या फिर कोई भी कैशलेस फैसिलिटी से कोई लेना देना नहीं है, ये सिंपली आपको एक डिफाइंड बेनिफिट्स यहाँ पे प्रोवाइड करते हैं, यानी इसके अंदर एक फिक्स बेनिफिट्स आपको दिए हुए इनकी पॉलिसी के अंदर, वही डायरेक्टली बेनिफिट्स जो है आपको खर्च करने के बाद में अल्टीमेटली एज ए रिम्बर्समेंट यहाँ पे मिलते हैं। तो चलिए गाइस पहले बात कर लेते हैं कि इस पॉलिसी के लिए यहाँ पे कौन-कौन लोग एलिजिबल है। तो देखिए इसके अंदर बेसिकली एक प्रिंसिपल रहता है, यानी कि एक जो भी मेन बंदा जो भी यहाँ पे प्रीमियम पे करने वाला है, उसके अलावा गाइस वो अपनी स्पाउस को यानी कि वाइफ को इंक्लूड कर सकता है, अपने बच्चों को भी इंक्लूड कर सकता है, साथ में अपने parents as a mom and dot dad को भी जो है यहाँ पे इंक्लूड कर सकता है। इसके अंदर गाइस यहाँ पे एक सर्टेन एज की जो है कंडीशन दी गई है। मिनिमम एज की बात करो तो यहाँ पे 18 इयर्स होनी चाहिए, मैक्सिमम एज की बात करो तो 65 ईयर है, यानी कोई भी सीनियर जो सिटीजन है वो इस पॉलिसी के लिए यहाँ पे एलिजिबल नहीं है अगर वो शुरुआत करना चाहता है LIC के साथ। इसके अलावा गाइस अगर मैं चाइल्ड एज की बात करूं तो 91 डेज मिनिमम यहाँ पे होना चाहिए, यानी अगर कोई न्यू बॉर्न बेबी भी है तो उसको आप इस पॉलिसी के अंदर तभी आप अब ऐड कर सकते हो जब उसकी एज जो है 91 डेज हो जाती है। मैक्सिमम बात करूँ तो 20 ईयर्स है। प्लस गाइस यहाँ पे मैक्सिमम जो कवर सीजिंग एज है, यानी ये कब तक ये पॉलिसी आपकी चलती रहेगी, तो यहाँ पे अगर आपने एक बार यहाँ पे पॉलिसी वगैरह ले ली है और इसके अंदर जो प्रीमियम है वो आपका जो है एनुअल बेसिस पे जाता है, तो आप यहाँ पे जो है खुद को अब जब तक आपकी एज 80 ईयर्स नहीं हो जाती तब तक आप कवर कर सकते हो, अपने पेरेंट्स को भी कवर कर सकते हो और जो आपका बच्चा है वो बेसिकली 25 इयर्स तक यहाँ पे कवर होगा, यानी जैसे वो 25 साल तक का हो जाता है उसके बाद में सेपरेटली उसको अपनी पॉलिसी यहाँ पे इशू करवानी पड़ेगी। साथ में गाइस जैसे नॉर्मल पॉलिसीज में होता है health insurance के अंदर, इसके अंदर भी वेटिंग पीरियड यहाँ पे लागू होता है। नॉर्मली एक्सीडेंटल के ऊपर कोई भी वेटिंग पीरियड नहीं है, जनरली 90 डेज का वेटिंग पीरियड रहता है, तब तक आप क्लेम नहीं कर पाएंगे। और स्पेसिफिक कोई भी बीमारी या उसके ऊपर वेटिंग पीरियड की बात करो तो नॉर्मली उसके ऊपर 2 साल का रहेगा। बात करते हैं भाई इसके अंदर पैसे कितने मिलेंगे, तो देखिए इसमें जो है इनको 4 कैटेगरी के अंदर बेनिफिट्स को डिवाइड किया गया है। पहले जो 2 वाले हैं वो बेसिकली उसके अंदर आपको हॉस्पिटल के अंदर एडमिट होना है और मान लीजिए कोई भी नॉर्मल चीज़ें चल रही है जैसे ग्लूकोज वगैरह आपको चढ़ाया जा रहा है, आपको मेडिकल ट्रीटमेंट वगैरह दिया जा रहा है, लेकिन कोई भी सर्जरी की यहाँ पे प्रक्रिया नहीं की जा रही है, तो गाइस उस केस में आपको एचएसबी जिसको हॉस्पिटलाइजेशन कैश बेनिफिट बोलते हैं वो आपको मिलता है। साथ में मेडिकल मैनेजमेंट बेनिफिट ये आपको मिलता है। इसके अलावा गाइस बाकी की जो 3 है उसके अंदर काफी सारी यहाँ पे सर्जरी कवर है। तो चलिए हम लोग वन बाय वन बात करते हैं। तो देखिए पहले अगर मैं बात करूं एचएसबी लिमिट की, तो गाइस इसके अंदर आपको जो है एक लिमिट दी गई है, वो लिमिट आपको पहले से यहाँ पे जो है चूज आउट करनी पड़ती है। इसके अंदर गाइस पच्चीस सौ रुपये से लेकर दस हज़ार रुपये तक की यहाँ पे मैक्सिमम आपको लिमिट मिलती है। तो गाइस इसके अंदर क्या होता है, मान लीजिए आप हॉस्पिटल के अंदर एडमिट हो चुके हैं और नॉन आईसीयू बेड, चाहे जनरल वार्ड हो या कोई मान लीजिए आपको प्राइवेट रूम अलॉट किया जा रहा है, तो गाइस उसका जो भी खर्चा होगा तो यहाँ पे LIC क्या करता है, आपको एक फिक्स यहाँ पे जो है जो भी आप चूज आउट करेंगे, मान लीजिए आपने चूज आउट किया कि मैं तीन हज़ार रुपये पर डे वाला प्लान यहाँ पे मैं लेना चाहता हूँ, तो गाइस ऑटोमेटिकली यहाँ पे LIC जो क्या करेगा, अगर आप एक नॉन आईसीयू बेड के ऊपर यहाँ पे एडमिट वगैरह हो रखे तो तीन हज़ार रुपये पर डे आपको यहाँ पे मिलते रहेंगे। वहीं पे गाइस अगर मैं बात करूं, लेट सपोज अगर आपको आईसीयू की रिक्वायरमेंट पड़ती है तो आपने जो भी लिमिट यहाँ पे चूज की होगी, मान लीजिए अगर आपने तीन हज़ार रुपये वाला चूज कर रखा है तो ये सीधा सीधा आपका डबल हो जाएगा। अगर आपने पाँच हज़ार चूज कर रखा है, यानी इसका ये मतलब है कि ये सीधा सीधा जो है आपका डबल हो जाएगा, पाँच का दस हज़ार रुपये आपको पर डे मिलना शुरू हो जाएगा। यानी गाइस जो भी आपने स्लैब यहाँ पे चूज कर रखी होगी, पच्चीस सौ लेकर दस हज़ार वाली स्लैब चूज कर रखी होगी, उसके बीच में कोई भी आप स्लैब चूज कर सकते हैं तो उसका सीधा सीधा डबल मिलेगा अगर आप आईसीयू के अंदर एडमिट होते। वहीं पे अगर मैं नॉन आईसीयू की बात करूं तो जो भी आपने स्लैब चूज कर रखी होगी उसके अकॉर्डिंग पर डे उतना कैश आपको मिलने वाला है। साथ में गाइस यहाँ पे बताना चाहूंगा कि यहाँ पे सर्दी जुकाम खांसी के आपको पैसे नहीं मिलेंगे, इसके लिए आपको हॉस्पिटलाइजेशन होना पड़ेगा, जो कि नॉर्मली सभी हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी के ऊपर एप्लीकेबल होता है। तो यहाँ पे आपको 24 आवर्स प्लस 4 आवर्स यानी कि 28 आवर्स मिनिमम आपको एडमिट होना पड़ेगा। इसके अलावा गाइस इनका एक दूसरा बेनिफिट था मेडिकल मैनेजमेंट बेनिफिट। इसके अंदर क्या होता है, अगर मान लीजिए आप नॉर्मल बीमारी है जैसे कि डेंगू हो गया, मलेरिया हो गया, इन चीज़ों के लिए आप सिंपली तरीके से एडमिट होते तो आपने जो एचएसबी की जो लिमिट यहाँ पे चूज कर रखी थी उसका केवल 2.5 टाइम्स आपको डेली बेसिस पे कैश बेनिफिट मिलने वाला है। यानी कि अगर मान लीजिए आपने तीन हज़ार रुपये की लिमिट यहाँ पे चूज कर रखी है तो आपको सात हज़ार पाँच सौ रुपये और मिलेगा। यानी हॉस्पिटल के अंदर एडमिट होते हुए क्या होगा, आपका जो नॉन आईसीयू बेड है उसका अगर आपको तीन हज़ार रुपये पर डे मिल रहा है तो उसके साथ में मेडिकल मैनेजमेंट बेनिफिट जो है, अगर डेंगू मलेरिया ऐसी कोई चीज़ें हैं तो साथ में सात हज़ार रुपये पाँच सौ आपको पर डे का और मिलने वाला है। इसके अलावा गाइस अब आते हैं हम लोग अपने मेजर सर्जिकल बेनिफिट के ऊपर, यानी कि अगर आपकी कोई सर्जरी होने वाली है, इसके अंदर गाइस दो सौ तिरसठ से भी ज़्यादा यहाँ पे सर्जरियाँ शामिल है। तो गाइस इसके अंदर आपने एचएसबी की जो भी कैटेगरी यहाँ पे चूज कर रखी होगी उसका सिंपली आपको 100 टाइम्स यहाँ पे कवर होने वाला है। यानी अगर मान लीजिए आपने पच्चीस सौ रुपये वाला कैटेगरी यहाँ पे कवर कर रखा है तो उसके अंदर मैक्सिमम ढाई लाख रुपए तक आपका कवर होगा। अगर आपने दस हज़ार रुपये तक कवर कर रखा है तो आपका दस लाख रुपए तक का सर्जिकल बेनिफिट इसके अंदर कवर होगा। तो जो भी यहाँ पे सर्जरी होने वाली है मैक्सिमम उतना ही अमाउंट आपको यहाँ पे मिल पाएगा। प्लस गाइस इन्होंने सारी सर्जरी को जो है चार कैटेगरी के अंदर डिवाइड किया है। कैटेगरी वन के अंदर आपको हंड्रेड परसेंट मिलेगा, कैटेगरी टू के अंदर आपको सिक्सटी परसेंट मिलेगा, थ्री के अंदर आपको फोर्टी परसेंट मिलेगा, फोर्थ के अंदर आपको ट्वेंटी परसेंट मिलेगा। अब गाइस आपको ये पता कैसे चलेगा कि कौन सी सर्जरी के ऊपर कितना मेरे को बेनिफिट मिलेगा? तो गाइस इसके लिए मैं इनकी ब्राउज़र की जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। यहाँ पे गाइस आपको सारे जो है सर्जिकल बेनिफिट्स मिल जाने वाली है कि कौन सी सर्जरी के ऊपर मेरे को कितना यहाँ पे सम इंश्योर्ड मिलने वाला है। तो जो भी हंड्रेड परसेंट मिलेगा, सिक्सटी मिलेगा, फोर्टी मिलेगा, ट्वेंटी मिलेगा, ऐसे गाइस इन्होंने टोटल पूरी एक लिस्ट बना रखी है जिसके अंदर सारी सर्जरी यहाँ पे इंक्लूडेड है। तो यहाँ से आप यहाँ पे सिंपली तरीके से चेकआउट कर सकते हैं। गाइस बात करते हैं डे केयर प्रोसीजर का। तो देखिए कुछ ऐसी चीजें होती है जहां पे क्या होता है आपको ट्वेंटी फोर आवर्स एडमिट होने की रिक्वायरमेंट नहीं है, आप सिंपली हॉस्पिटल जाते हैं, आपकी सर्जरी होती है और सेम डे के ऊपर आपको डिस्चार्ज मिल जाता है। तो गाइस उसके अंदर दो सौ चौवालीस से भी ज़्यादा सर्जरी इंक्लूडेड होती है। तो इसके अंदर गाइस एचएसबी का आपने जो भी कैटेगरी चूज कर रखी होगी उसका आपको सिंपली फाइव टाइम मिलने वाला है। यानी अगर आपने तीन हज़ार रुपये चूज कर रखा है तो एचएसबी का आपको तीन हज़ार तो मिलेगा ही मिलेगा, उसके साथ में पंद्रह हज़ार रुपये का पर डे का कवरेज आपको एक्स्ट्रा मिलने वाला है। इसके अलावा गाइस जो भी सर्जरी यहाँ पे ऊपर वाली जो दो कैटेगरी के अंदर इंक्लूडेड नहीं थी उसको इस कैटेगरी के अंदर इंक्लूडेड किया गया है अदर सर्जिकल बेनिफिट के अंदर। और इसके अंदर सिंपली आपको एचएसबी का 2.5 टाइम सिंपली तरीके से मिलने वाला है। यानी अगर आपने तीन हज़ार रुपये वाली कैटेगरी ले रखी है तो सात हज़ार पाँच सौ रुपये पर डे यहाँ पे आपको मिलने वाला है। अब देखिए गाइस अगर मैं प्रीमियम की बात करूँ कि प्रीमियम यहाँ पे कितने आने वाला है, तो अगर आप सिंपली एचएसबी का एक पाँच हज़ार रुपये वाला कैटेगरी वाला प्लान लेते हैं और मान लीजिए अगर आपकी एंट्री एज यहाँ पे थर्टी है तो मेल के लिए यहाँ पे नौ हज़ार पाँच सौ तैंतालीस रुपये का इन्होंने एक प्रीमियम जो है एक इलस्ट्रेटिव बेसिस पे एग्जाम्पल दे रखा है। वहीं पे अगर मैं स्पाउस की बात करूँ तो उनकी एंट्री एज भी जो है ट्वेंटी फाइव के आसपास है, तो सात हज़ार रुपये के आसपास है। चाइल्ड की अगर मैं बात करूँ तो अगर पाँच साल की एज है उसकी तो तीन हज़ार रुपये के आसपास है। पेरेंट्स की बात करूँ एज ए मेल आपके अगर पेरेंट्स की बात करूँ तो वहाँ पे उन्नीस हज़ार रुपये अगर उनकी एंट्री एज पचपन के आसपास है। तो गाइस इस तरह से इन्होंने यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट प्रीमियम्स वगैरह दे रखे हैं और मैंने जब इसका कंपैरिजन किया प्राइवेट कंपनी के साथ में तो ऑलमोस्ट यहाँ पे प्रीमियम थोड़े बहुत कम आ रहे हैं, बाकी ऑलमोस्ट यहाँ पे आपको सेम प्रीमियम दिखने वाले हैं। अब देखिए गाइस बात करते हैं हम लोग प्रो और कॉन्स की। तो देखिए प्रो की बात करूं तो मुझे सिर्फ इसमें एक ही प्रो नजर आ रहा है कि प्रीमियम थोड़े बहुत कम है as compare to private companies. बाकी गाइस इसके अंदर कौन सी कौन से, मैं देखिए आपको प्रैक्टिकल एग्जाम्पल देता हूँ। पहला कॉन्स गाइस ये है कि नॉर्मली हेल्थ इंश्योरेंस कंपनी के अंदर क्या होता है, आपको एक लिस्ट पकड़ा दी जाती है, जैसे मैंने बताया था स्टार्टिंग ऑफ द वीडियो कि अगर आप नेटवर्क हॉस्पिटल के अंदर अपना इलाज कराएंगे तो वहाँ पे आपको एक भी पैसा अपनी जेब से खरीद जो है खर्च करने की ज़रूरत नहीं रहती है। पूरा जो क्लेम है आपको इंश्योरेंस कंपनी यहाँ पे प्रोवाइड करती है। लेकिन यहाँ पे ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। सबसे पहले आपको अपनी जेब से यहाँ पे खर्चा करना पड़ेगा। इसके अंदर एक क्विक कैश फीचर नाम का फीचर भी दिया गया है, लेकिन वहाँ पे भी जो रिम्बर्समेंट है वो पचास परसेंट का है, यानी पचास परसेंट आपको अपनी जेब से यहाँ पे देना पड़ेगा। साथ में गाइस यहाँ पे आपको सबसे पहले अपनी जेब से खर्च करना है, उसके बाद में LIC आपको रिम्बर्समेंट वगैरह करेगी। साथ में गाइस ये जो मेडिक्लेम पॉलिसी है, मेरे को कोई भी इसमें मेडिक्लेम नाम का कोई भी चीज़ यहाँ पे नजर नहीं आ रही है, क्योंकि नॉर्मली जो मेडिक्लेम पॉलिसी होती है उसके अंदर क्या होता है, आप सिंपली एक सम एश्योर्ड यहाँ पे चूज करते हैं कि मान लीजिए पाँच लाख का सम एश्योर्ड है और मैं हर साल के ग्यारह हज़ार रुपये यहाँ पे पे करने के लिए रेडी हूँ, जिसके अंदर मेरे तीन फैमिली मेंबर कवर है। अब गाइस अगर मैं हॉस्पिटल के अंदर एडमिट होता हूँ तो वो पाँच लाख में से मेरा रूम रेंट लिमिट का हो गया पूरा का पूरा, डॉक्टर के चार्जेस हो गए, प्री हॉस्पिटलाइजेशन कवर हो गया, पोस्ट हॉस्पिटलाइजेशन कवर हो गया, आईसीयू का कोई खर्चा हो गया, कोई मेडिकल सर्जरी होनी है, मेरे एम्बुलेंस के चार्जेस हो गए, तो ऐसी कई सारी चीज़ें मेरे को बेनिफिट्स वगैरह मिलते हैं। लेकिन अगर इस पॉलिसी की मैं बात करूं तो यहाँ पे क्या है, बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स कर रखा है इन लोगों ने। यहाँ पे आपको एक एचएसबी की लिमिट चूज करनी पड़ेगी और उसी के बेस पे आपके जितने भी अदर बेनिफिट्स होते हैं वो सारे के सारे यहाँ पे डिसाइड होते हैं और इसका मेडिकल कॉस्ट से कोई भी लेना देना नहीं है। आपको एक फिक्स यहाँ पे जो है बेनिफिट या ये पॉलिसी बेसिकली प्रोवाइड करने वाली है। बाकी गाइस इस पॉलिसी के बारे में अगर आप और डिटेल जानना चाहते हैं तो इसके ब्राउजर की लिंक मैं आपको सिंपली डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, जहां पे इसको आप रीड आउट वगैरह कर सकते हैं। बाकी मैं फाइनल आपको यही कंक्लूजन देना चाहूंगा, प्रीमियम यहाँ पे ऑलमोस्ट सेम आ रहा है, तो आपको डेफिनेटली जो ट्रेडिशनल हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी होती है उन्हीं को बेसिकली आपको कंसिडर करना चाहिए। तो guys hope you like this video, please subscribe channel. अगर आप लोगों के कोई भी डाउट्स है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। Thank you guys, thank you very much.